नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले हमारे YouTube channel Sastra Sanatan Gyan को, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। दोस्तों, रोज रात में करो पत्नी के साथ एक काम, सफलता अवश्य मिलेगी। आपको मालामाल होने से कोई भी नहीं रोक सकेगा। दोस्तों, इसी के साथ इस वीडियो में हम जानेंगे ऐसे पांच कामों के बारे में जो आपको रात के समय कभी भी नहीं करनी चाहिए, वरना ऐसे घरों से मां लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती है। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और दोस्तों सच्ची श्रद्धा से कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे। दोस्तों, हमारे दिन की शुरुआत सूर्य उदय और शाम की शुरुआत सूर्यास्त से होती है। सूर्य उदय और सूर्यास्त को दिन और रात का संधि समय माना जाता है, इसीलिए शास्त्रों में इस समय को काफी महत्वपूर्ण माना गया है। शास्त्रों में बताया गया है कि सूर्य अस्त के बाद कुछ कामों को करना शुभ नहीं माना जाता। कई घरों में रहने वाले लोगों की तरक्की नहीं होती। उसके पीछे का कारण वास्तु दोष हो सकता है। इन दोषों को बढ़ाने में कई बार हमारी गलतियां, हमारी आदतें भी शामिल होती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ काम ऐसे हैं जो घर की महिलाओं को कभी भी रात में नहीं करने चाहिए। इससे उल्टा घर में ही गरीबी आती है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं। दोस्तों, महिलाएं अगर चाहे तो घर को नरक बना सकती है और अगर चाहे तो घर को कुटिया से महल भी बना सकती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रात में महिलाओं को ये पांच काम कभी भी नहीं करनी चाहिए? इससे उल्टा घर में गरीबी आ जाती है। दोस्तों, आप यकीन मानिए, जब भी कोई महिला घर में रात के समय इन पांच कामों को करती है तो यकीनन गरीबी अपना आवास बना लेती है। घर का मुखिया कंगाल होने लगता है। तो चलिए जान लेते हैं कौन से हैं वो काम, और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा गुप्त काम है जो रात के समय पत्नी के साथ पति को जरूर करना चाहिए। लेकिन उससे पहले दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर लें। दोस्तों नंबर एक, दोस्तों बहुत से लोग समय की कमी या कपड़े के रंग उतर जाने के डर से कपड़ों को रात में बाहर फैला देते हैं, मगर यह एक तरह का वास्तु दोष है। माना जाता है कि रात के समय नकारात्मक शक्तियां हवा में विचरण करती हैं और उनके असर से आप में नकारात्मकता आ सकती है। तो यह गलती आपको रात के समय नहीं कर चाहिए। इसी तरह से बहुत से लोगों की आदत होती है कि रात में झूठे बर्तन रखकर सो जाते हैं। दोस्तों, ऐसा करने से मां अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है। इससे घर में दरिद्रता आ सकती है। इसीलिए रात में ही बर्तन साफ करके सोना चाहिए, झूठे बर्तन नहीं छोड़नी चाहिए। दोस्तों नंबर दो, दोस्तों कई लोग रात को सोते समय जूते चप्पल बेड के नीचे और सिरहाने की तरफ रख देते हैं, जबकि यह बिल्कुल गलत है। ऐसा करने से घर में अशांति पैदा हो सकती है, साथ ही दिमागी तनाव भी हो सकता है। बहुत से लोगों की आदत होती है कि उन्हें रात में अंधेरे में ही नींद आती है, मगर वास्तुशास्त्र के अनुसार एकदम अंधेरे कमरे में नहीं सोना चाहिए।
हल्की सी रोशनी आप जरूर रखें, इससे सकारात्मकता बनी रहती है। या इसकी जगह पर आप कमरे में देसी घी का दीपक जलाकर भी हो सकते हैं, इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है। कई लोग बाहर से आकर बिना पैर धोए सीधे ही सो जाते हैं, लेकिन ऐसा करने से व्यक्ति की किस्मत उसे रूठ जाती है, क्योंकि ऐसा करने से बाहर की नकारात्मकता भी व्यक्ति के अंक में प्रवेश कर जाती है। दोस्तों नंबर तीन, दोस्तों रात के समय कई लोगों को देर से सोने की आदत है। शास्त्रों के अनुसार यह सही नहीं होता है। ऐसा करने से स्वास्थ्य को भी नुकसान होता है और साथ ही वास्तु दोष भी लगता है। उसे घर में दरिद्रता आती है। रात के समय कभी भी पूजा घर को खाली न छोड़ें। भगवान की मूर्ति और तस्वीर पर कोई कपड़ा डाल दें या पर्दा गिरा दें, इससे मूर्ति दोष नहीं लगेगा। रात को सोते समय सिर या पैर दरवाजे की ओर ना करें। दरवाजे की ओर पैर या सिर करके सोने से मृत्यु का भय बनता है। दोस्तों नंबर चार, दोस्तों घर में मां लक्ष्मी जी की कृपा बनाए रखने के लिए घर का वास्तु मुक्त होना ही काफी नहीं है, बल्कि घर में नियमित रूप से कुछ बातों को ध्यान में रखकर भी मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है। कहते हैं घर में लक्ष्मी का वास कभी होता है जब घर में साफ सफाई को सूर्योदय के बाद सुबह सभी अपने घरों में साफ सफाई आदि करते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार शाम के समय खास तौर से सूर्यास्त के बाद घर में झाड़ू लगाना बिल्कुल भी शुभ नहीं माना जाता। वास्तुशास्त्र के अनुसार सुबह के समय घर में झाड़ू लगाना श्रेष्ठ माना जाता है, लेकिन अगर इसी कारण मजबूरी में आपको ऐसा करना पड़े तो इस बात का ध्यान रखें कि घर के कचरे को रात में ही बाहर ना फेंके। अगले दिन सुबह साफ सफाई करने के बाद ही है कि इतना ही नहीं, वास्तु के अनुसार झाड़ू रखने का भी सही तरीका और दिशा होती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की झाड़ू को हमेशा सफेद रंग के धागे से बांध कर रखना चाहिए। ऐसा करने से धन की हानि होती है। वास्तु के अनुसार पैसों की तरह झाड़ू को भी छिपाकर रखना चाहिए। घर में झाड़ू को छिपाकर रखने से लाभ होता है, इससे घर में दरिद्रता नहीं आती और मां लक्ष्मी का वास बना रहता है। झाड़ू को हमेशा लिटाकर रखना चाहिए, इससे कभी भी घर में आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता। झाड़ू को रखने की सही दिशा दक्षिण दिशा है। ऐसा करने से घर में खुशियां बनी रहती हैं और दरिद्रता नहीं आती। रात के समय झाड़ू को घर के बाहर मुख्य प्रवेश द्वार पर रखना बेहद ही लाभकारी माना जाता है। इससे आप मुख्य द्वार पर अंदर की ओर रखें और सुबह सुबह सबसे पहले मुख्य द्वार पर ही झाड़ू लगाने चाहिए। कहते हैं रात के समय ऐसी जगहों पर झाड़ू रखने से नकारात्मक शक्तियां घर में प्रवेश नहीं करती। खाना खाने की जगह पर भी झाड़ू को नहीं रखना चाहिए। खाने की जगह पर मां अन्नपूर्णा का वास होता है। ऐसी जगह पर झाड़ू रखने से परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य खराब होने लगता है। चलिए अब जानते हैं पांचवा काम जो आपको रात के समय नहीं करना चाहिए। दोस्तों, आपके घर में आंगन में तुलसी का पौधा जरूर लगा होगा। घर में तुलसी का होना बेहद ही शुभ माना जाता है, लेकिन सूर्यास्त के बाद तुलसी के पौधे का स्पर्श नहीं करना चाहिए और न ही उन्हें जल देना चाहिए। इससे धन की देवी लक्ष्मी नाराज होती है और घर से सुख समृद्धि दूर हो जाती है। जिससे समय सूर्य अस्त हो रहा हो उस समय व्यक्ति को कभी भी सोना नहीं चाहिए और न ही भोजन करना चाहिए। इससे न सिर्फ धन हानि होती है बल्कि स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां भी होने लगती हैं। सूर्यास्त के बाद कभी भी अपने बालों को न काटें और न ही शेप करवाएं। कई लोग सूर्य अस्त के बाद बाल कटवा लेते हैं या फिर से कर लेते हैं। ऐसा करने से जीवन पर नकारात्मक असर होता है और धन हानि भी होती है। इसी के साथ रात के समय आपको कभी भी नाखून नहीं काटने चाहिए, वरना नाखून काटने वाले व्यक्ति पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, यह तो थे वो काम जो रात के समय नहीं करनी चाहिए, लेकिन दोस्तों कुछ ऐसे काम भी होते हैं जिन्हें रात में स्त्री के साथ करने से व्यक्ति को सफलता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता। आचार्य चाणक्य एक महान ज्ञानी थे। उनकी नीतियों के दम पर उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बैठा दिया था। अगर आप भी सफल होना चाहते हैं तो आचार्य चाणक्य द्वारा बताया गया यह काम आप रात में जरूर करें। अगर आप भी चाणक्य द्वारा बताए गए इस कार्य को रात में अपनी पत्नी के साथ करते हैं तो आप भी बहुत ही जल्द पैसे वाले व्यक्ति बन जाएंगे। लेकिन याद रहे, आचार्य जी ने यह भी कहा है कि पत्नी के साथ यह काम रात में करने पर कभी किसी को बताना नहीं चाहिए, नहीं तो आप उल्टा बर्बाद हो सकते हैं। दोस्तों, हमारे हिंदू धर्म शास्त्रों में महिलाओं को देवी लक्ष्मी के समान माना गया है और कई स्थानों पर महिलाओं की पूजा भी की जाती है। आचार्य चाणक्य के अनुसार रात को सोते समय एक पति को अपनी पत्नी को दिल खोलकर प्यार करना चाहिए। पति पत्नी में कोई भी दूरियां नहीं होनी चाहिए। अगर पति पत्नी में कोई मतभेद भी हो तो रात में सब गिले शिकवे दूर करें, अपने रिश्ते को आगे बढ़ाएं और अपने रिश्ते को और भी मजबूत बनाएं। ऐसे लोगों पर सदैव देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। जिन घरों में पति पत्नी रात को सोते समय आपस में प्रेम करते हैं तो ऐसा घर स्वर्ग के समान माना जाता है और ऐसे घरों को अमीर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन याद रहे, आचार्य चाणक्य जी कहते हैं कि बेडरूम में बिताए गए पलों को किसी दूसरे के सामने कभी भी शेयर नहीं करना चाहिए। इस बात का जिक्र घर में कभी भी किसी से नहीं करना चाहिए, यहां तक कि अपने मित्र को भी नहीं बताना चाहिए, नहीं तो आपके घर को बर्बाद होने में समय नहीं लगेगा। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि जब पति पत्नी में प्रेम बढ़ता है तो घर में संपन्नता अपने आप खींची चली आती है। व्यक्ति धन दौलत से मालामाल हो जाता है। दोस्तों, इस तरीके की हिंदू पुराणों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी भी अगर आपने वीडियो नहीं लाइक किया, पहले वीडियो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी लिखना मत भूलिएगा। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी एक और ताजा वीडियो में। अब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।